क्षेत्रीय पार्टी, रीजनल पार्टी, और रीजनल पार्टी के बाद बनती है ये पारिवारिक पार्टी। और भारत की प्रजातंत्र परिवारवाद को कभी भी प्रश्रय नहीं देगा, विचारधारा को प्रश्रय देगा। इसलिए परिवारवाद पार्टियों का समाप्त होना निश्चित है। यह मान।
नमस्कार, ivtv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ निशा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda बिहार के दौरे पर आए। इस दौरान उन्होंने एक ऐसा बयान दे दिया जिसे सुनकर बिहार की सियासत गर्माती हुई नजर आ रही है। खास तौर पर एनडीए के घटक दल भी इस बयान के मायने निकालने में जुट चुके हैं। जुड़ चुके हैं हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार रवि उपाध्याय, वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा। सर, जिस तरीके से जे JP Nadda बिहार के दौरे पर आए और इस दौरान उन्होंने ऐसा कुछ भाषण दिया, कहीं ना कहीं वो इंडिया अलायंस को भी घेरते हुए नजर आए, लेकिन कुछ भाषण ऐसे दिए, कुछ बयान ऐसे दिए जिसे साफ तौर पर एनडीए के घटक दल भी मायने निकाल रहे हैं।
देखिए, परिवारवाद और भ्रष्टाचार, यह तो समझ में आ रहा है कि परिवारवाद की ओर किसका, किस पर इशारा कर रहे हैं, किसके लिए कह रहे हैं कि अभी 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 आए हैं एक मामले में जमानत पर, बेल पर, वो समझ में आ रहा है। और भ्रष्टाचार वह भी समझ में आ रहा है, लेकिन उसके बाद जो वो कह रहे हैं क्षेत्रीय दल, क्षेत्रीय दलों की जो बात उन्होंने की, वह हम समझ नहीं पा रहे हैं। क्योंकि देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो है वो एनडीए अलायंस में है, तो एनडीए अलायंस में सब सभी दलों को लेकर के चल रही है। 36 दल, 38 दल, 35 दल, ये दल दिखाई पड़ता है उनके साथ में है, तो उनकी क्या समाप्ति करेंगे वो JP Nadda? JP Nadda जो है सो अगर इस तरह की बात कर रहे हैं तो हमको लगता है कि वो इस किस लिहाज से बात किए हैं कि क्षेत्रीय दलों की समाप्ति की ओर, तो वो समझ हम नहीं समझ पा रहे हैं JP Nadda, क्योंकि JP Nadda जो है सो आप देखिए अगर क्षेत्रीय दल समाप्त हो जाएगा तो यहाँ पर क्षत्रप दलों की ही पकड़ हर स्टेट में आप देखिएगा, जहां पर भी एनडीए गवर्नमेंट है, एनडीए या सेंट्रल में भी, केंद्र में भी अगर एनडीए है तो वहां पर भी क्षत्रप दल, ठीक है नरेंद्र मोदी थंपिंग मेजोरिटी से उन्होंने सरकार बनाया, उनको किसी भी रीजनल पार्टी की जरूरत नहीं है केंद्र में, लेकिन उस समय, लेकिन फिर जो देखिए राजनीति बराबर एक समान एक ऐसा नहीं होता है, तो वह हमेशा साइकिल के जैसे साइकिल का पहिया चक्का ना घूमता है उसी तरह से घूमता रहता है। वो अब जो है सो वर्तमान परिस्थिति में जो अभी जो अब बिहार का हम जातीय सर्वेक्षण, जातीय सर्वे की ही बात करें तो उसमें जिस तरह से आया है उसमें स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है कि वो कहाँ पर अति पिछड़ा और पिछड़ा कि वोट में किस तरह से सेंधमारी हो रही है, वो भारतीय जनता पार्टी को सहेजना समेटना अपने आप में ही एक कठिन चुनौती सी दिखाई पड़ रही है। तो ऐसे में JP Nadda भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष इस तरह के का बयान दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो घटक दल हैं, एनडीए के अलायंस दल हैं, वही जो है सो असहज है समझना। आप देखिए, विकासशील इंसान पार्टी जो मुकेश सहनी की पार्टी है वह जो है सो क्या सवाल भारतीय जनता पार्टी से बराबर कहते रहते कि हमारी पार्टी के हम लोग जीत करके आए, सब हमारे विधायकों को रख लिया। तो वो आप जैसे बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाने के की जो प्रथा है, वह जो सिस्टम है वह नहीं चलता है अलायंस में। अलायंस में बहुत कुछ देख के समेट करके चलना पड़ता है। तो ऐसे में निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda का इस तरह का बयान देना अलायंस की राजनीति में, अब जो है सो अलायंस की राजनीति होती है तो वो अलायंस की राजनीति में इस तरह के बयान से उनको परहेज करना चाहिए, तभी जाकर के मजबूत अलायंस होगा और जो आपका टारगेट है 2024 में और 2025 में तभी आप उसको अचीव कर पाएंगे। अपने बलबूते कोई भी पार्टी अगर अब के समय में चाहेगी तो वो उसके लिए बहुत टफ है।
सर, इस तरीके के बयान पर आपकी क्या राय है? जो JP Nadda परिवारवाद, तुष्टीकरण, भ्रष्टाचार ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इनको खत्म करना चाहिए, लेकिन जिस तरीके से क्षेत्रीय को लेकर के वो बयान देते हुए नजर आ रहे हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, उन्होंने जो बयान दिया है उसके बयान तो इंडिया अलायंस को लेकर दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भूल गए हैं कि जो चीज़ इंडिया अलायंस के घटक दलों पर लागू होती है वो एनडीए के भी जो पार्टनर हैं उन पर भी ये बातें लागू होती है। चूँकि जिस क्षेत्रीय दल को समाप्त, जिन क्षेत्रीय दल को समाप्त करने की बात कही उन्होंने निश्चित है, तो क्षेत्रीय दल तो उनके उनके पार्टनर हैं। सिर्फ बिहार की बात करें तो Upendra कुशवाहा कौन से देश की पार्टी है क्या? आरएलजेडी नई पार्टी है। हम हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर बिहार की पार्टी है, क्षेत्रीय दल है। Chirag पासवान की पार्टी एलजेपीआर बिहार बेस्ड है, हालांकि दूसरी जगह भी नागालैंड में भी चुनाव उनके जीते हैं, लेकिन रीजनल पार्टियों में ही गिनती होगी। मुकेश सहनी को लेने की बात हो रही थी, वो भी रीजनल पार्टी में है। पशुपति Paras की पार्टी है, वो भी रीजनल है। तो ऐसे में ये मैसेज जो उन्होंने देने की कोशिश की है इंडिया अलायंस वाले को, लेकिन ये मैसेज गलत चला गया है मुझे लगता है एनडीए के घटक दलों के बीच में। और इस पर मुझे लगता है कि अब तो बयान दौरा समाप्त हो गया उनका, इस पर अगर रिएक्शन लिया जाएगा तो घटक दलों में नाराजगी देखने को मिल सकती है। इस बयान पर प्रतिक्रिया अच्छी नहीं आ सकती है। बीजेपी को सोचना पड़ेगा, चूंकि इससे पहले भी उन्होंने कहा था कि क्षेत्रीय दलों को समाप्त करना है। क्षेत्रीय दलों की परिभाषा उन्होंने गढ़ी कि एक पहला परिवारवाद को बढ़ावा देना है, दूसरा भ्रष्टाचार को, तीसरा तुष्टिकरण को। हालांकि उन्होंने कहा लालू यादव की पार्टी के लिए, उन तीनों के बारे में कहा, तीन चार परिवार के मेंबर्स के बारे में कि लालू यादव, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, मीसा भारती सब लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं।
जी।
लेकिन परिवार, लेकिन अगर परिवारवाद की बात कह रहे हैं तो आप इशारों इशारों में Chirag पासवान को भी निशाना साध रहे हैं।
और उत्तर वहाँ
चूंकि रामविलास पासवान के बाद वो नहीं अपना अपनी पार्टी चला रहे हैं, अपने भाइयों को टिकट देते थे, तो निशाना और इसके बिल्कुल रिएक्शन होगा इस पर मुझे लगता है JP Nadda को इस बयान से या सम्राट चौधरी को, उन्होंने क्या कहा कि अब कंधे पर किसी को नहीं बिठाएंगे, अकेले दम पर सरकार बनाएँगे बिहार में, तो फिर क्यों लिए हैं इन लोगों को, छोड़ दीजिए।
जी।
इतना जब अठारह सत्रह अठारह जुलाई को जब इंडिया अलायंस की बैठक हो रही थी अठारह उन्नीस या कुछ आसपास में, तो अठारह जुलाई को एनडीए की बैठक आनंद फानन में बुलाई गई। संख्या दिखाने के लिए कि उसके पास छब्बीस दल हैं, अट्ठाईस दल हैं इंडिया अलायंस में, तो हमारे पास थर्टी एट पार्टियां हैं। उसमें से मैक्सिमम कई पार्टियां ऐसी हैं जिसके पास ना कोई विधायक है ना सांसद है, सब क्षेत्रीय दल हैं। क्षेत्रीय दल क्या, क्षेत्रीय में भी जोन वाइज उन लोगों का जनाधार है। जैसे बिहार में north zone, south zone, east zone, Kosi, Magadh range सब है, वैसे ही कई स्टेट के भी कई इलाके में खास तौर पर उनकी पकड़ है, पूरे स्टेट में भी नहीं पकड़ है, वैसी पार्टियां भी उनके अलायंस में हैं। तो क्या आप उनको भी कहना चाह रहे हैं, उनको भी समाप्त करना चाह रहे हैं? रवि सर ने कहा कि बड़ी मछली छोटी मछली को निगलने की प्रथा चलती आ रही है, तो आप, आप तो खुलेआम कह करके निगलना चाह रहे हैं। ये मैसेज
नहीं नहीं, देखिए, हम तो एडिटर से कहेंगे कि उनकी जो क्लिपिंग है वो आज की, वो उसको एडिटर दिखाएं कि JP Nadda ने इस क्या कहा है
क्षेत्रीय पार्टी, रीजनल पार्टी, और रीजनल पार्टी के बाद बनती है ये पारिवारिक पार्टी। और भारत की प्रजातंत्र परिवारवाद को कभी भी प्रश्रय नहीं देगा, विचारधारा को प्रश्रय देगा। इसलिए परिवारवाद पार्टियों का समाप्त होना निश्चित है, यह आप मान सकते हैं।
एग्जैक्टली, क्योंकि दर्शकों में भी भ्रम की स्थिति नहीं हो और इसको लोग देखें और समझें कि क्या JP Nadda ने कहा है क्षेत्रीय दलों के बारे में, तो यह लोग समझेंगे तभी जाकर के यह समझ में आएगा। लेकिन एक बात स्पष्ट है कि देखिए, JP Nadda भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और इस और उनके जो प्रधानमंत्री, उनके क्या सबके प्रधानमंत्री, तो नरेंद्र मोदी का जो कंसेप्ट है वह उनसे लगता है कोई अलग है, या फिर ये तो उनसे सलाह मशविरा बगैर किए हुए माने पार्टी के चले गए आए हैं और इस तरह से बयान दे रहे हैं, बिहार की राजनीति को समझ नहीं रहे हैं, बिहार की राजनीति को समझना नहीं चाह रहे हैं और इस तरह से बयान दे देना कि क्षेत्रीय दलों को, तो, तो यह बात कहीं ना कहीं
नहीं, नहीं, वो उनका इशारा बेशक ये था कि नीतीश कुमार को जिस तरीके से कंधे पर बिठा करके सत्रह अठारह साल राज किया उन्होंने, और बीजेपी अपनी पार्टी का पूरी तरह से समर्थन करती थी, नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनाया, इशारा कहना उधर चाह रहे थे वो, लेकिन ये मैसेज तो उधर भी चला गया क्योंकि वो भी क्षेत्रीय पार्टियां हैं। तो ये मैसेज बिल्कुल सही नहीं जाता, वो भी खास तौर पर जब लोकसभा का चुनाव करीब है, जब एक एक पार्टी तो अड़तीस दल के बाद ये कर्नाटक में ये जेडीएस को जन, जनता दल सेकुलर को ये रखा गया है वहां पर, देवगौड़ा की पार्टी को, उनचालीस दल हो चुके हैं, क्यों जरूरत पड़ी उसकी? नहीं जरूरत पड़नी थी ना। वहां पर यहाँ डीएमके वहां पर एक जयललिता की पार्टी है, वो पार्टी छोड़ दिया एनडीए का साथ। तो इस तरीके से इस बयान के मायने निकालने शुरू हो गए हैं और रीजनल पार्टियां जो एनडीए में हैं वो लोग मुझे लगता है कि मंथन करने में जुट गए हैं कि भाई इस तरह के बयान के क्या मतलब है, हमको साथ रख के हम ही को समाप्त करने की बात तो नहीं हो रही है। इस पर जब मुलाकात होगी अमित शाह से या जब बात होगी तो ये लोग पूछ सकते हैं, इस सवाल का जवाब चाह सकते हैं। ये बड़ी बात है। सब सम्राट चौधरी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनका भी यही कहना है, JP Nadda जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं बीजेपी के, देश नहीं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। अपनी पार्टी का विस्तार करना ठीक है, आप, आप अकेले इतनी स्ट्रेंथ आ जाए आप चलिए सरकार बनाइए, लेकिन फिर बाकी दलों को क्यों रखे हुए हैं जब आप क्षेत्रीय दलों को समाप्त करना चाह रहे हैं तो? और परिवारवाद की बात कर रहे हैं, निशाना साध रहे हैं आप इशारों इशारों में Chirag पासवान पर भी।
नहीं, नहीं, देखिए, परिवारवाद से कोई पार्टी अगर यदि कहे कि अछूता है तो वह कोई भी दल उससे अछूता नहीं है, हम इस बात को नहीं मानते हैं। और हम क्या, कोई भी अगर जानकार व्यक्ति बैठेगा, कोई भी पॉलिटिकल एनालिसिस क्या राजनीति पंडित, राजनीति के जानकार अगर कहेंगे तो यह कोई भी दल जो है सो परिवारवाद की बात कर मने सो उससे अछूता नहीं है। तो इसलिए JP Nadda को इन सब बातों से, हाँ भ्रष्टाचार की बात है वो भी ठीक है, परिवारवाद की बात है, माने अब सब पूरे परिवार की बात वो अलग है, जिस ओर इशारा कर रहे हैं वो अलग अलग विषय है।
परिवारवाद में तो सर ये क्या बोलते हैं, एम के स्टालिन को भी घेरते हुए नजर आए, ममता बनर्जी को भी घेरते हुए नजर आए, सोनिया गांधी को भी घेरते हुए नजर आए।
नहीं नहीं वो देखिए, नहीं नहीं वो देखिए, वो देखिए भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं, भ्रष्टाचार में ठीक है ममता बनर्जी के भतीजे ये एम के स्टालिन वो वो सब ठीक है, लेकिन परिवारवाद में लालू प्रसाद यादव की बात कह लें ठीक है, लेकिन वो इस तरह से सबको आप समाप्ति की ओर ले जाइएगा तो वह ठीक नहीं है। इस विषय पर हम बात कर रहे हैं, तो इसलिए निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी जो खुद अड़तीस दलों को, सैंतीस दलों को मिला करके अपने फोल्ड में रखी हुई है, वह किस तरह से क्षेत्रीय दलों के बारे में अगर कहती है तो वह
नहीं, और हमारे पास एग्जाम्पल है निशा, राजनाथ सिंह जो रक्षा मंत्री है उनके पुत्र गाजियाबाद से जीते हुए हैं, साहेब सिंह वर्मा के पुत्र हैं प्रवेश वर्मा, वो दिल्ली दिल्ली एग्जाम्पल हैं।
नहीं, ऐसे कई सारे एग्जाम्पल हैं।
ज्योतिरादित्य सिंधिया जो बीजेपी में आए हैं उनके पिताजी माधवराव सिंधिया बड़े नेता हुआ करते थे। तो ऐसे एक दो नहीं हजारों एग्जाम्पल और सभी पार्टियों में है। और ये और ये गलत भी नहीं कहा जा सकता है, चूंकि जनता चुनकर भेजती है ना। वो लोग कहते हैं जब डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बन बन सकता है, तो पॉलिटिशियन का बेटा पॉलिटिशियन क्यों ना बने। तो ये भ्रष्टाचार की बात करनी चाहिए, तुष्टिकरण की बात होनी चाहिए, परिवारवाद की बात होनी चाहिए, लेकिन ये तो सब जगह है ना, तो इसको सोच समझ के देना चाहिए। लेकिन फिर भी बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो इशारों इशारों में क्या कहना चाह रहे हैं वो यही समझे, लेकिन इसके मायने घटक दलों में जो एनडीए के हैं वो ठीक नहीं गया है और वो लोग नाराज हो सकते हैं।
तो देखिए, बिहार के दौरे पर आए थे JP Nadda. इस दौरान उन्होंने कई ऐसे बातें कही जो बिहार की सियासत में अहम रखता है। आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा कि क्षेत्रीय दलों की अब समाप्ति तय है और कहीं ना कहीं सम्राट चौधरी भी ये बयान देते हुए नजर आए कि अब अपने कंधों पर किसी को लेकर के नहीं चलना है, जिसके बाद से जो है बिहार की सियासत में एक अलग मायने निकाले जा रहे हैं। बहरहाल ये देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ अब आगे होता है। आप देख रहे थे IVTV, धन्यवाद।